दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है रितेश और स्वागत है आप सभी का Ritesh BNK यूट्यूब चैनल में। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पे ये जो है बॉर्डर लगाया है हमने, इस पेज में आप बॉर्डर कैसे लगा सकते हैं। कुछ इस प्रकार से यहाँ पे एक स्ट्रेट लाइन लगाने के बाद कुछ इस प्रकार से यहाँ पे ये शेडो कैसे लगा सकते हो आप। यहाँ पे नीचे में जो दिया हुआ है ये शेप आप कैसे बना सकते हो। ये जो हमने ये तीन चीज़ ऑप्शन, ये एक, एक, एक ये हो गया, नीचे में यहाँ पे हो गया आपका एड्रेस बार लिखने के लिए। यहाँ पे सेंटर में आप यहाँ पे कुछ इस प्रकार से शेडो शेप कैसे लगा सकते हैं और बॉर्डर कैसे लगा सकते हैं। ये तीनों चीज़ें हम आपको बड़े ही आसानी से बताएंगे कि आप बहुत ही आसानी से कैसे आप इसको क्रिएट कर सकते हो Photoshop में और एक पेज में कैसे आप इस तरीक़ा से डिज़ाइन कर सकते हैं। बड़े ही आसानी से हम आपको बताने वाले हैं, तो वीडियो को शुरू से लेकर के लास्ट तक आप ज़रूर देखें। तो दोस्तों सबसे पहले मुझे क्या करना है, इसे हम अभी मिनिमाइज कर देता हूँ और उसके बाद यहाँ पे विंडो में चले जाना है और सबसे पहले आपको लेयर पैनल को इस तरीक़ा से एक्टिव कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आपको फाइल में चले जाना है और एक आपको साइज लेना पड़ेगा, पेज लेना पड़ेगा। तो फाइल में जाने के बाद एक न्यू पे हम क्लिक करते हैं और कुछ इस प्रकार से यहाँ पे मैं एक साइज ले लेता हूँ जो कि फोर सिक्स बाई फोर साइज का यहाँ पे हमने एक पेज लिया है। पेज आप कोई भी साइज का ले सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, सबसे पहले अगर आप इस पर बॉर्डर देना चाहते हो तो बॉर्डर देने के लिए आपको सिंपल से यहाँ पे लेयर पैनल जो अभी एक्टिव है आपका, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन पे मिलेगा, इस ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार से ये आपका एक, आ, एक लेयर बन जाएगा। लेयर लेने का दूसरा तरीका हम आपको बताते हैं। लेयर में जाएंगे और न्यू पे चले जाएंगे और यहाँ पे एक, यहाँ पे फर्स्ट में लेयर है, लेयर पे आपको क्लिक कर देना है और ओके कर देना है। एक लेयर आपका यहाँ पे लिया जाएगा, यानी कि अब जो भी वर्क होगा उस लेयर पे वर्क होगा। तो उस लेयर पे सबसे पहले मैं यहाँ पे बॉर्डर लगाने के लिए मैं आपको सिखाता हूँ। उसके लिए क्या करना है, आपको कंट्रोल ए करना है जिससे आपका ये सिलेक्शन बन जाए पेज का। उसके बाद आपको चले जाना है एडिट में और एडिट में जाने के बाद यहाँ पे स्ट्रोक पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको कोई एक कलर सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे आपका विड्थ यानी कि चौड़ाई क्या रहेगा उसके लिए यहाँ पे मैं 35 कर लेता हूँ और लोकेशन इनसाइड कर लेना है और ब्लेंडिंग मोड आपको नॉर्मल कर लेना है, ओपेसिटी 100 कर लेना है। ओके पे क्लिक करेंगे, कुछ इस प्रकार से आपका बॉर्डर लग जाएगा। उसके बाद कंट्रोल डी प्रेस करेंगे, आपका ये डी सेलेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हो कि ये हमारा बॉर्डर लग गया है। अब यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पे बीच में जो ये लाइन बनती है वो लाइन मुझे कैसे बनाना है। आपको चले जाना है टूल्स बार में, ठीक है। टूल्स बार में यहाँ पे कुछ इस प्रकार से आपको दिखाई देगा, लेकिन आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद राइट क्लिक करेंगे, यहाँ पे रेक्टेंगल टूल आपको दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार से ऊपर में चले जाएंगे, यहाँ पे मेनू बार के नीचे आपको इस पर आपको क्लिक करना है शेप पे, और उसके बाद यहाँ से कोई भी एक कलर आपको सेलेक्ट कर लेना है जिस कलर में आप ये शेप बनाना चाहते हैं। फिलहाल अभी मैं कुछ इस प्रकार से इस शेप को बना लिया हूँ, ठीक है।
बनाने के बाद अब आपको क्या करना है, आपको चले जाना है फिल्टर में और ब्लर में चले जाना है और मोशन ब्लर पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे आप और कुछ इस प्रकार से आपको ओके कर देना है। यहाँ पे देख सकते हो हमारा ये ये शेप बन के तैयार हो चुका है। अब यहाँ पे मैं आपको तीसरी ऑप्शन बताने वाला हूँ जो कि सबसे बेस्ट है। यहाँ पे कुछ इस प्रकार से आप बना लेंगे शेप। शेप बनाने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे टूल्स बार में जाएंगे और कुछ इस प्रकार से पेन टूल का यहाँ पे पेन टूल को सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे बीच में आपको क्लिक करना है और यहाँ पे ऐड ए एंकर पॉइंट पे क्लिक कर देना है। कुछ इस प्रकार से आपको दिखाई देगा एंकर पॉइंट। उसके बाद आपको क्या करना है, कंट्रोल प्रेस करना है, ठीक है। और कंट्रोल प्रेस करने के बाद कुछ इस प्रकार से ऑप्शन, ये पेन टूल का ऑप्शन है, कंट्रोल दबाएंगे ये सर्किल आपका चेंज हो जाएगा। कुछ इस प्रकार से आपको कंट्रोल दबा के रखना है और इस तरीके से ऊपर इसको उठा लेना है। ये कुछ इस प्रकार से हो जाएगा। और यहाँ पे जो दो हैंडल दिख रहा है आपका, दो हैंडल में आपको किसी एक हैंडल को जैसे कि इधर की साइड उठाना है आपको, तो कुछ इस प्रकार से क्लिक करेंगे और इस प्रकार से आपको उठा देना है, कुछ इस प्रकार से, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। ये आपका शेप बन के तैयार हो गया। अगर आपको इसे बीच में इस जो भी आपको ऑप्शन इसे ऊपर नीचे करना है, कंट्रोल दबा के ही रखना पड़ेगा, तब आपका ये ऑप्शन काम करेगा। कुछ इस प्रकार से हमने इसे यहाँ पे रख दिया और कुछ इस प्रकार से झुका दिया हमने, थोड़ा और इधर लाते हैं, ये हो गया। अब यहाँ पे मुझे यहाँ पे मूव टूल्स में क्लिक करना है, टूल्स बार में, और सिंपल से इसे नीचे रख देना है, ठीक है। कंट्रोल टी प्रेस करेंगे आपको, यहाँ पे कंट्रोल टी प्रेस करना है इस शेप में आके, और इसके बाद इस तरीके से इसको खींच देना है। और यहाँ पे टूल्स बार में आप देख सकते हो कि ये जो है ये सबसे ऊपर है, इसलिए ये बॉर्डर के ऊपर आ रहा है। इसको नीचे लाने के लिए बॉर्डर के नीचे लगा देना है। कुछ इस प्रकार से आपका ये बॉर्डर और यहाँ पे शेप और यहाँ पे बीच में ये वाला सेंटर शेप आपका लग जाएगा। इसका कलर चेंज करना चाहते हैं तो कुछ इस प्रकार से इसे सेलेक्ट करेंगे और लेयर पे चले जाएंगे और लेयर स्टाइल में चले जाएंगे और कलर ओवरले का ऑप्शन पे सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे आपको कोई एक कलर को सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। और कुछ इस प्रकार से आपका ये शेप बनके तैयार हो जाएगा। तो I hope कि ये आपने सीख गया होगा ऑप्शन कि बॉर्डर कैसे लगाते हैं, शेप कैसे बनाते हैं, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। फिलहाल के लिए बस इतना ही। मैं मिलता हूँ एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।